ghumhaikisikepyaarmein फिलहाल Virat को हो रहा है काफ़ी ज़्यादा अफसोस कि आखिर उसने Sai पर इतनी घटिया इल्ज़ाम लगाने की हिम्मत भी कैसे की। रिसेंटली चल रहे एपिसोड की शुरुआत होती है Pulkit के साथ, जो कि बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगा Sai को होश में आता देखकर। Sai जैसे ही होश में आती है वो रोने लगती है। रो रो कर Pulkit को अपना हाल बताती है और कहती है कि बताती है कि कैसे Virat ने उसे हर्ट किया, उसके ऊपर शक किया। पूरी फैमिली यहाँ टेंशन में खड़ी होती है, जहाँ पर pakhi Virat की मिस्टेक्स को जस्टिफाई करने में लगी रहती है। Virat pakhi की आवाज़ से, उसके एक्सक्यूजेस से इतना इरिटेट हो जाता है और उससे कहता है कि pakhi बस करो। यहाँ pakhi है Virat का ख्याल रखने में इतनी ज़्यादा मरे जाती है कि वो कहती है कि don't worry, doctors देख रहे हैं, उसे होश आ जाएगा। तुमने कल से कुछ खाया नहीं है, कम से कम मेरे साथ चल के एक कॉफ़ी तो पी लो। Virat ये बात सुनकर गुस्से से लाल हो जाता है और कहता है कि तुम्हें शर्म आनी चाहिए, जो कुछ मैंने किया उसमें तुम मेरा साथ दे करके मुझे सही बता रही हो, जबकि एक औरत होने के नाते तुम्हें मुझे कोसना चाहिए और मेरी गलती को बताना चाहिए, लेकिन तुम तो कुछ और ही करने में लगी हो। Pulkit यहाँ पर Sai को कंसोल करता है और उसे कहता है कि मुझे पता है तुम्हारे साथ क्या हुआ, Virat ने तुमसे क्या कहा, और वैसे भी तुम्हारी लाइफ के फैसले कोई और नहीं ले सकता, तुम्हें लेने के पूरे हक हैं। तुम बताओ, डिस्चार्ज होने के बाद तुम चौहान हाउस जाना चाहती हो या फिर तुम कहीं और जाना चाहती हो या मेरे साथ चलोगे। Sai यहाँ पर दोबारा से बेहोशी में चली जाती है और कहती है कि मैं सर की शक्ल कभी भी नहीं देखना चाहती, कभी भी नहीं। और Pulkit यहाँ पर ये कंफर्म कर लेता है कि Sai का जो हाल है वो सिर्फ Virat की वजह से हुआ है और इसके लिए वो Virat को कभी भी माफ़ नहीं करेगा। यहाँ Pulkit जैसे ही Sai से मिलकर बाहर आता है, Virat उसकी तबीयत के बारे में पूछता है और कहता है कि क्या हुआ, Sai को होश आया, वो ठीक है ना, आप कुछ बोलो तो। लेकिन Pulkit है कि Virat पर गुस्से से बरस पड़ता है और कहता है कि Sai का जो भी हाल है वो सिर्फ तुम लोगों की वजह से हुआ है। Virat Sai का हाल सुनकर बहुत ज़्यादा टूट चुका होता है और Pulkit उसे मिलने से मना भी कर देता है और कहता है कि जब Sai डिस्चार्ज हो जाएगी तो वो मेरे साथ मेरे घर में जाएगी, ना कि चवन हाउस में। और सारी फैमिली काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो जाती है और यहाँ Virat बहुत ज़्यादा अपसेट हो जाता है। यही हो जाएगा आज रात के एपिसोड का एंड, जिसके बाद कल क्या होगा आपको बताएंगे नेक्स्ट रिपोर्ट में। और आगे आपको क्या करना है, यस, आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि हम आपको ऐसे ही मज़ेदार अपडेट्स देते रहें।